दोस्तों ये क्या हो गया भाई, ये क्या हो गया। इस साल की एक और बॉलीवुड की मूवी बॉक्स ऑफिस में अच्छा रिस्पांस नहीं हासिल कर पाई। देखो भाई, पहले इनको चाहिए नए नए टॉपिक की फ्रेश कंटेंट की मूवी और सपोर्ट भी नहीं देना। तो गाइस ये देख के थोड़ा अफसोस सा होता है। हालांकि ये मानूंगा कि यार कोई बहुत मास्टरपीस मूवी नहीं थी, लेकिन इतना था कि इंजॉय किया जा सकता था क्योंकि मूवी बोर नहीं कर रही थी। काफ़ी सारे लोग बोलेंगे कि यार ये फ्रेश टॉपिक कहाँ का है, इससे पहले मूवी आ चुकी है जो ऑलरेडी फ्लॉप हो चुकी है, मतलब bhediya के कॉन्सेप्ट में, वेयरवुल्फ के कॉन्सेप्ट में, जुनून नाम के बता रहे हैं यहाँ पे राहुल रॉय की। तो देखो भाई उस वक्त वीएफएक्स नहीं होती थी भाई बॉलीवुड की मूवी में, भाई अजीब अजीबो गरीब वीएफएक्स हमें देखने को मिलता था। इस मूवी के वीएफएक्स देख लो, एक बात बता देता हूँ, आप लोग बोलोगे कि यार पचास साठ करोड़ रुपए में क्या बना दिया इन्होंने, लेकिन दोस्तों वैसी दोस्तों यहाँ पे कमाई नहीं होती हुई दिखाई दे रही। लेकिन मैं चाहूँगा कि ऐसी और मूवी बने जो हिंदुस्तान का नाम रोशन करे इंटरनेशनल लेवल पे। अभी गाइस मुद्दे पे आते हैं कि आज यानी कि डे फाइव ये अपने बॉक्स ऑफिस में कितना कमाती हुई दिखाई दे रही है, क्या मामला और गिरा। क्योंकि देखो भाई यहाँ पे सामने जो इसका कॉम्पिटिटर है वो अगर ये bhediya है तो वो भाई शेर की तरह सीने चौड़ा किए हुए खड़ी है, यानी कि दृश्यम पार्ट टू नहीं रुक रही भाई, वो नहीं रुक रही। और एक फैक्टर यह भी है कि दृश्यम के वजह से भी ये मूवी बॉक्स ऑफिस में हौले हौले चल रही है। क्या होगी दोस्तों आज की कमाई जानेंगे, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों तीन दिनों की कमाई देख के मैं भी सोच रहा था कि यार ठीक है यार, कोई बात नहीं, सामने दृश्यम है इसलिए कमाई कम हो रही है। मंडे के दिन अगर पाँच करोड़ कमाती है तो एक रिस्पेक्टफुल कलेक्शन होगा और मंडे के टेस्ट में पास हो जाएगी और हौले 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 मूवी बजट के लगभग पहुंच सकती है। लेकिन दोस्तों अभी जब कल इसका ऑफिशियल कमाई आया 3.85 करोड़, तो इसके बाद तो भाई साहब मैंने भी हाथ खड़े कर दिया कि अभी आ, लोग भाई साहब इस मूवी को नहीं पसंद कर रहे हैं। भाई हो सकता है कि यार अपनी अपनी चॉइस है, ज़्यादातर लोगों को दोस्तों ये मूवी है जो पसंद नहीं आ रही। अभी देखते हैं कि दोस्तों ये मूवी कहाँ जाके रुकती है, क्योंकि कमाई 3.84 करोड़, माफ़ करना 85 करोड़ इसने अपने मंडे के दिन कमाया था। हालांकि दोस्तों आज इसकी कमाई और गिरेगी, जी हाँ गाइस कमाई गिरेगी, सबकी सबकी गिरती है, दृश्यम की भी गिरी है कल और कल के हिसाब से आज। तो गाइस अगर मैं आज का आपको बताऊं तो क्या हो सकती है कमाई। देखो आज एडवांस बुकिंग 60 लाख रुपए की हुई थी, जी हाँ गाइस 60 लाख रुपए की एडवांस बुकिंग हुई थी। अगर हम लोग देखें आज की ऑक्यूपेंसी किस तरीके की आती हुई दिखाई दे रही है तो मॉर्निंग शो 6.84, कल तो भाई 7 था, अभी 6.85 पहुंच गया। आफ्टरनून शोज दोस्तों कल तो 10 पहुंच गया था, लेकिन अभी 9.34% है। इवनिंग की ऑक्यूपेंसी समथिंग अराउंड 11% आप लोग मान सकते हो, यानी कि कल 13 थी आज 11 है। आप लोग लगा सकते हो कि यार यार कमाई 1-2% इसकी गिरती हुई दिखाई ज़रूर देगी। शोज़ देखे तो दोस्तों मुंबई में इसके पास ठीक शोज़ कहूँगा 398 शोज है थ्री वाले वर्जन का, ऑक्यूपेंसी भी 16% की है, ठीक है। इवनिंग की ऑक्यूपेंसी बता रहा हूँ ये मैं, मॉर्निंग 9 थी मुंबई में, आफ्टरनून 13, फिर सिक्सटीन। दोस्तों दिल्ली एनसीआर में इसकी ऑक्यूपेंसी मुंबई से कमज़ोर है। ओवरऑल की ऑक्यूपेंसी आप लोग मान सकते हो कि 9.5 परसेंट है। अगर हम लोग देखें शोज़ तो ज़्यादा शोज़ हैं, 462 शोज़ हैं। पुणे में दोस्तों इसके पास 144 शोज़ है, ऑक्यूपेंसी 13 परसेंट की है। बेंगलुरु में 10 परसेंट की ऑक्यूपेंसी 161 शोज़। हैदराबाद में दोस्तों 15 परसेंट की ऑक्यूपेंसी 151 शोज़। ये थ्री वाले वर्जन का हाल है। थ्री वाला वर्जन दोस्तों कमज़ोर है तो भाई टू वाले वर्जन के तो शोज़ तो कैंसिल होंगे ना मॉर्निंग के। सीधे तौर पे ऐसी उम्मीद नहीं थी यार इस तरीके का हाल हो जाएगा। मूवी एंजॉयबल थी। अभी देखो भाई, अगर आपको बॉक्स ऑफिस में अपनी मूवी को चलवाना है किस लेवल में, दृश्यम के लेवल में, कांतारा के लेवल में या फिर भूल भुलैया के लेवल में, तो आपकी मूवी को अच्छा अच्छा ही नहीं होना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा अच्छा होना पड़ेगा। तो गाइज़ ये एक संकेत है आने वाली आगामी मूवी के लिए, या जैसे कि सर्कस आ रही है, पठान, इन मूवी को दोस्तों बहुत अच्छा होना होगा। और अभी जितने भी मेकर्स हैं, जितने भी एक्टर हैं, उनको अच्छी अच्छी मूवी को साइन करना है और मूवी को जान लगा देना है अच्छी बनाने में, अच्छी नहीं बहुत ज़्यादा अच्छी, तभी बॉक्स ऑफिस में कुछ हाथ लगेगा, वरना आपकी मूवी ओटीटी में ही धमाका मचाएगी। जैसे कि आपको पता होगा कि ब्रह्मास्त्र को देखो भाई, मानो या ना मानो, ब्रह्मास्त्र बॉक्स ऑफिस में शुरुआत के दिनों में तो बहुत ज़बरदस्त तरीके की कमाई की, लेकिन दोस्तों अगर हम हम बजट के हिसाब से देखें तो उसकी कमाई भी वैसी तो नहीं हुई ना जिस तरीके से बाहुबली या फिर ट्रिपल आर, के जी एफ। तो कहीं ना कहीं जब ओटीटी में उसको रिलीज़ किया गया तो भाई साहब लोगों ने तो तारीफ़ के पुल बांध दिए। लेकिन फिर भी दोस्तों आ, कुछ मूवियाँ ओटीटी के लिए होती है, कुछ थिएटर के लिए। जैसे कि आपको पता होगा गोविंदा मेरा नाम, वो है ही, उसकी शक्ल ही भाई ओटीटी वाली है। और ये Bhediya, ये भाई थिएटर की एक्सपीरियंस है, लेना चाहिए था एक्सपीरियंस। लेकिन दोस्तों आज मुझे लगता है कि ये मूवी और गिरेगी, तीन करोड़ पचास लाख रुपए कमाती हुई दिखाई देगी। थ्री पॉइंट फाइव जीरो करोड़ आज का मेरा प्रिडिक्शन होगा अगर ये इतना कमाती है। या गाइस अगर तीन करोड़ पचास लाख रुपए इसकी नेट कमाई होती है तो ये जो मूवी है अपने बॉक्स ऑफिस में thirty six point nine zero crore रुपए कमाती हुई दिखाई देगी। छत्तीस करोड़ सत्तर नब्बे लाख रुपए, सैंतीस ही करोड़ रुपए आप लोग मान लो। आ, तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो मूवी है सैंतीस करोड़ रुपए कमा कमाने में पाँच दिनों में कामयाब हुई है। बजट साठ करोड़, प्रोडक्शन कॉस्ट, उसके बाद प्रमोशन मिला के लगभग अस्सी करोड़ पहुंच गया। यानी कि कहीं ना कहीं दोस्तों इस मूवी का लाइफ टाइम मुझे दिखाई पड़ रहा है यहाँ से बैठे बैठे साठ से पैंसठ या सत्तर करोड़। आपका क्या कुछ है इस पे कहना? हाँ, वर्ल्ड वाइड का कमाई दोस्तों इसकी ज़रूर ही 55 करोड़ हो जाएगी आज का मिला के, मतलब वर्ल्ड वाइड में तो ये सौ करोड़ कमाएगी, यहाँ बैठ के बोल रहा हूँ। तो बताओ क्या कहना है आपका। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।